Good evening, dear students. Let us discuss about uh, connection of light, fan and power loads in domestic circuits. घरेलू परिपथ में light, Fan और power लोड को कैसे आपस में जोड़ा जाता है, इसके बारे में डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। सर्किट मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं, सीरीज सर्किट और पैरेलल सर्किट। तो घरेलू सर्किट पैरेलल सर्किट होते हैं। पैरेलल में क्यों जोड़े जाते हैं, समांतर में क्यों जोड़े जाते हैं, सभी उपकरण या सभी लोड, इसके बारे में अभी बात करेंगे। पहले कंपेयर कर लेते हैं कि सीरीज सर्किट में एडवांटेज क्या है, डिसएडवांटेज क्या है, फिर डिस्कस करेंगे पैरेलल सर्किट में एडवांटेज डिसएडवांटेज, उसके बाद फिर डिस्कस करेंगे कि क्यों पैरेलल में जोड़े जाते हैं और कैसे जोड़े जाते हैं। So let us start with this series circuit. Series circuit यानी श्रेणी परिपथ में क्या होता है, loads are connected end to end. जैसे एलईडी बल्ब आप लोग देखते हैं डेकोरेशन लाइट्स में, ये इस तरह से जुड़े होते हैं सीरीज में एक दूसरे से एंड टू एंड। एक का अंतिम सिरा अगले का प्रारंभिक, अगले का प्रार-, अगले का अंतिम सिरा उसके अगले के प्रारंभिक, इस तरह से ये बैटरी में इस तरह से जोड़ा गया है। So this is called series circuit. There is only one current, सभी में एक current होती है, सभी में सेम एक current बहती है सभी उपकरण में। आ, लेकिन voltage सब में सेम नहीं होता है। यहाँ पे voltage अलग रहेगा, इसके क्रॉस voltage अलग रहेगा, हेयर voltage is different, यहाँ पे voltage अलग इसको मिलेगा, इस एलईडी को अलग मिलेगा, इस एलईडी को अलग मिलेगा, इस एलईडी को अलग मिलेगा। सो एलईडी सीरीज़ में जोड़ करके हम इनका यूज़ कर लेते हैं क्योंकि यहाँ पे voltage ड्रॉप बहुत कम होता है। So voltage drop across these LEDs are very less, so we can use them, so this circuit operates. अगर उपकरण बड़े होंगे तो प्रॉब्लम्स होती हैं क्योंकि voltage ड्रॉप यहाँ जो होगा V one suppose here V one, तो इस उपकरण को यहाँ पे जो बल्ब है इसको जो मिलेगा वो मिलेगा, अगर अप्लाइड voltage V है तो ये मिलेगा V minus we one. और यहाँ पे जो मान लीजिए voltage ड्रॉप वी टू है तो ये थर्ड पे जो मिलेगा voltage वो मिलेगा V minus V one minus V two, और लास्ट में जो होगा उसको voltage काफ़ी कम मिलेगा। तो सीरीज सर्किट के कुछ एडवांटेज हैं जो, जिनकी वजह से डेकोरेशन लाइट्स में ये बहुत प्रेफर किया जाता है। पहला कि ये बहुत सिंपल होता है, वेरी वेरी सिंपल। आ, इसको इंस्टॉल करना आसान है, इसको अपना इरेक्ट करना आसान है, इसको आ, समझना आसान है, इसमें वायर कम लगता है, it requires less wire, less wire की ज़रूरत पड़ती है इसमें। बहुत सिंपल होता है, सिंगल स्विच ऑपरेटेड होता है, सिंगल स्विच, एक स्विच लगाएंगे यहीं पे कहीं पे और उसी को ऑन ऑफ करके पूरा जो है सभी को ऑपरेट कर सकते हैं। आ, इसके साथ ही साथ इसमें ओवरलोडिंग का जो रिस्क होता है, risk of overload is less.
ओवरलोड होने का रिस्क कम होता है क्योंकि जैसे ही आप लोड बढ़ाएँगे तो उसके कारण सर्किट की current नहीं बढ़ती है। तो ये जो बैटरी है ओवरलोड होने इसका इसका कोई रिस्क या कोई भी सोर्स हो सकता है। अगर ये जनरेटर है या बैटरी है तो ओवरलोड होने का रिस्क नहीं रहता है जनरली, क्योंकि जो भी उपकरण जुड़ेगा वो current को कम ही करेगा, बढ़ाएगा नहीं, क्योंकि श्रेणी में है, रेजिस्टेंस जुड़ता जाएगा। तो ये सब बेनिफिट्स हैं जिनकी वजह से सीरीज सर्किट काफ़ी यूज होता है डेकोरेशन लाइट्स वगैरह में। लेकिन इसके कुछ ड्रॉबैक्स हैं, डिसएडवांटेज भी हैं, लिमिटेशंस भी हैं, जिनकी वजह से ये बड़े उपकरणों में खास करके या डोमेस्टिक उपकरणों में या डोमेस्टिक circuits में ज़्यादा यूज़ नहीं होता है। वो हम बता चुके हैं अभी थोड़ी देर पहले। ये डिसएडवांटेज क्या हैं? पहला डिसएडवांटेज ये है कि voltage is not same, सभी को voltage सेम नहीं मिलेगा। इसको voltage ज़्यादा मिलेगा जो पहले होगा, इसके बाद voltage इसको मिलेगा ड्रॉप होकर के कम, इसको और कम, और लास्ट में जो होगा वो बहुत कम voltage मिलेगा। अगर ये voltage ड्रॉप ज़्यादा हो रहे हैं तो फिर लास्ट वाले जो उपकरण होंगे या जो, जो भी मशीनें होंगी उनको बहुत कम voltage मिलेगा। So voltage is not same across all the loads या ऑल the equipments. दूसरा है in case of fault, fault होगा तो प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। अगर यहाँ पे मान लीजिए फॉल्ट हो गया, जैसे कि ये बल्ब फ्यूज हो गया, ये बल्ब जो है वो मान लीजिए बल्ब ख़राब हो गया, तो ये सर्किट ब्रेक हो जाएगा यहीं से और आगे सप्लाई जाना बंद हो जाएगा। सो फॉल्ट यहाँ पे ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करता है सीरीज सर्किट में। तीसरा, इंडिपेंडेंट नहीं होते हैं सभी उपकरण, not independent. एक को ऑन ऑफ करने का प्रभाव दूसरे पे पड़ता है। The circuit operates only when all the instruments are on. सभी जब ऑन होंगे तभी ये सर्किट क्लोज होगा, तभी ये current फ्लो करेगी इस सर्किट में। अगर एक कोई उपकरण ऑफ कर देंगे तो ये काम नहीं करेगा, तो ये इसकी प्रॉब्लम है। तीसरा, चौथा जो है, लास्ट जो उपकरण होगा उसको परफॉर्मेंस उसका बहुत पुअर होगा, और प्रारंभ में जो उपकरण होगा उसका परफॉर्मेंस, परफॉर्मेंस बहुत अच्छा होगा। So performance is not same, performance is not same, सबका परफॉर्मेंस सेम नहीं होगा क्योंकि लास्ट वाले उपकरण को कम मिलेगा या लोड को कम मिलेगा voltage, तो its performance is badly affected. So parallel में क्या एडवांटेज डिसएडवांटेज हैं देखिए। पैरेलल कनेक्शन ये है, ये लाइन है यानी फेज है, फेज, और ये न्यूट्रल वायर है ये, इनके बीच में कनेक्टेड होते हैं सभी उपकरण या सभी जो भी मशीन्स होती हैं या लोड्स होते हैं, ये पैरेलल में ऐसे जुड़े होते हैं और सबके लिए सेपरेट स्विच होता है। Separate switch for all the loads, all the equipments, all the instruments. तो इनके बहुत से एडवांटेजेस हैं। पहला, they get same voltage, सभी को सेम voltage मिलता है क्योंकि सभी पैरेलल में कनेक्टेड हैं। They are connected in parallel, so if applied voltage is V, V voltage दिया तो यहाँ वी भी मिलेगा पहले को भी, दूसरे को भी वी मिलेगा, तीसरे को भी वी मिलेगा, लास्ट में जो होगा उसको भी वी मिलेगा। So every instrument, every equipment gets equal voltage, so performance remains same. दूसरा, इंडिपेंडेंट ऑपरेशन होता है, इंडिपेंडेंट ऑपरेशन। सभी का ऑपरेशन इंडिपेंडेंट होता है क्योंकि we have different switches, सबका अलग-अलग स्विच है और एक स्विच को ऑन ऑफ करने से उसका प्रभाव इस पे नहीं पड़ता है, इसको ऑन ऑफ करने से इसका प्रभाव इस पे या इस पे नहीं पड़ता है, आ, या इसको ऑन ऑफ करने से उसका प्रभाव इस पे या इस पे नहीं पड़ता है। सो they are independent, सभी इंडिपेंडेंट कार्य करते हैं। सभी को आप जब चाहें ऑन ऑफ कर सकते हैं क्योंकि हमारी रिक्वायरमेंट ऐसी होती है, we need independent operation because we have to operate them at different time in instant of time. अलग-अलग समय पे हम ऑपरेट करना चाहते हैं, जैसे कि पंखा चाहते हैं नहीं चले, बल्ब चाहते हैं जले, या हम रात में सोते समय चाहते हैं बल्ब ऑफ रहे फ़ैन चले, तो सब यहाँ फ़ैन लगा देंगे तो फ़ैन का जो है स्विच अलग रहेगा सेपरेट, तो उससे हम ऑपरे-, ऑपरेट कर सकते हैं। सो इंडिपेंडेंट ऑपरेशन होता है सभी का। तीसरा, फॉल्ट हैंडलिंग बेटर होती है यहाँ पे। फॉल्ट हैंडलिंग यहाँ बेटर क्यों होती है? सपोज़ ये आ, जो बल्ब है ये वाला, सपोज़ ये बल्ब लैंप नंबर टू है, ये अगर मान लीजिए ख़राब हो गया, फ्यूज हो गया, तो इधर की सप्लाई ऑफ हो जाएगी, this circuit stops functioning but this circuit is healthy, ये सब काम करते रहेंगे। तो फॉल्ट हैंडलिंग यहाँ बेटर होती है। कोई उपकरण जो है वो काम करना बंद कर देगा तो उसका प्रभाव दूसरे पे नहीं पड़ेगा, जबकि सीरीज सर्किट में एक इंस्ट्रूमेंट अगर काम करना बंद कर देगा तो पूरे सर्किट पे उसका प्रभाव पड़ता है। तो ये यहाँ पे बेनिफिट है जिसकी वजह से ये ज़्यादा प्रेफर किए जाते हैं। Performance, performance of instrument is not dependent on each other. Performance better होता है सभी इंस्ट्रूमेंट का क्योंकि voltage सभी को मिलता है same, they get same voltage, so their performance is better compare to series circuit because their Uh, we don't get equal voltage, we get uh, different voltage across different loads. सबके अक्रॉस अलग अलग voltage वहाँ मिलता है, यहाँ पे सेम voltage मिलता है। ये एडवांटेजेस हैं, इसके साथ ही कुछ डिसएडवांटेज भी हैं। डिसएडवांटेज क्या है? पहला disadvantage, we need more wire, बहुत ज़्यादा वायरिंग की ज़रूरत पड़ती है। हर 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 उपकरण के लिए सेपरेट वायरिंग जाती है। ये देखिए, इस उपकरण के लिए सेपरेट वायर, इस उपकरण के लिए सेपरेट वायर, इस उपकरण के लिए से, so we need more wire. Wiring में बहुत तार लगता है, बहुत खर्च आता है। We need more switches, more switches, बहुत से स्विचेस की ज़रूरत पड़ती है, सभी के लिए सेपरेट सेपरेट अलग अलग स्विचेस की ज़रूरत पड़ती है। तीसरा, रिलेटिवली डिफ़िकल्ट है, डिफ़िकल्ट है थोड़ा सा सीरीज सर्किट की तुलना में। इसकी वायरिंग करना भी डिफ़िकल्ट है रिलेटिवली, और इसको ऑपरेट करना और इंस्टॉल करना भी रिलेटिवली डिफ़िकल्ट है। तो ये सब इसमें प्रॉब्लम्स हैं। चौथा, यहाँ पे लोड बढ़ाने से ओवरलोडिंग का ख़तरा रहता है। ओवरलोडिंग सीरीज सर्किट में आप लोड लोड बढ़ाते जाएंगे तो जो सोर्स है उसके ओवरलोड होने का खतरा इसलिए नहीं रहता है कि वहाँ current बढ़ती नहीं है, current घट ही सकती है अगर सीरीज में लोड बढ़ाएंगे तो। बट पैरेलल में लोड बढ़ाने से आ, ये जैसे चार उपकरण हैं तो चार उपकरण मिल करके अगर दस एम्पियर current ले रहे हैं, पांचवा उपकरण अगर आपने ऑन कर दिया, यहाँ सपोज एक और लगा दिया, वो भी पाँच एम्पियर लेगा तो टोटल current हो जाएगी, बढ़ जाएगी। So we we have to supply here more current. Source को उतना current हैंडल करने की क्षमता होनी चाहिए। अगर जनरेटर है या बैटरी है उतना current हैंडल नहीं कर सकता है तो उसके ऊपर बुरा प्रभाव पड़ेगा, ओवरलोड हो जाएगा। तो पैरेलल सर्किट में जैसे ही लोड बढ़ाते हैं सोर्स ओवरलोड हो सकता है, या सर्किट ओवरलोड हो सकता है, या वायरिंग ओवरलोड हो सकती है। वायरिंग आपकी है वो भी ओवरलोड हो सकती है। दस एम्पियर के लिए वायरिंग किया है, लोड बढ़ा दिया, अगर एसी लगा दिया पंद्रह एम्पियर कर दिया, बीस एम्पियर कर दिया, so there is a possibility of overloading. So that is why we have to take care of overloading here. यहाँ ओवरलोडिंग का ध्यान रखना पड़ता है। बट डोमेस्टिक सर्किट में due to advantages of parallel circuit they are always connected in parallel. All the instruments, all the equipments, all the loads, all the machines, all the apparatus, everything they are connected in parallel. सभी को समांतर में ही जोड़ते हैं। कारण ये है we want independent operation. यही सबसे बड़ा एडवांटेज है पैरेलल सर्किट का। पैरेलल सर्किट का सबसे बड़ा एडवांटेज यही है, इंडिपेंडेंट ऑपरेशन में होता है सभी का, एक का प्रभाव दूसरे पे नहीं होता है, एक को ऑन ऑफ करने से दूसरा प्रभावित नहीं होता है। इसी वजह से डोमेस्टिक circuits में सभी लोड पैरेलल में कनेक्ट किए जाते हैं।
और उनकी स्विचेस भी सेपरेट रहती हैं, सभी को, सभी के लिए सेपरेट सेपरेट स्विच देते हैं। तो ये डोमेस्टिक वायरिंग देखिए कैसे होती है, connection of light, fan and power loads in domestic circuit. तो कैसे वायरिंग होती है देखिए, इसकी इधर से चलते हैं, इस, इस साइड से ये सप्लाई आ रही है, सपोज डोमेस्टिक जहाँ पे वायरिंग करनी है घर में, घर के अंदर, तो ये सप्लाई आ रही है बाहर से, power कॉरपोरेशन का ये सप्लाई आ रही है यहाँ से। ये देखिए neutral, this is neutral, this is phase. Phase में लगाते हैं फ्यूज, ये देखिए फ्यूज लगाते हैं फेज में, यहाँ फेज में लगा दिया फ्यूज। कितना एम्पियर का होगा डिपेंड करेगा आपके घर में लोड कितना है, उसके अकॉर्डिंग ये कैलकुलेट होता है। फ्यूज़ देखिए ये यहाँ से जा रहा है, ये गया, सबसे पहले एनर्जी मीटर में जाएगा सप्लाई। ये न्यूट्रल का देखिए, न्यूट्रल यहाँ लगता है, न्यूट्रल में न्यूट्रल लिंक, उसका सिंबल देखिए, न्यूट्रल लिंक का सिंबल ये है, this is the symbol of neutral link. ये ऑपरेट नहीं करता है, ये सॉलिड पिन होती है जो कि कनेक्टेड होती है, कंडक्टर होती है, ऑपरेट करता है तो भी ऐसे ही रहता है, केवल ये ब्लो करता है फ्यूज। एमसीबी भी हो सकता है, यहाँ पे फ्यूज भी हो सकता है, जो भी आपके घर में व्यवस्था हो। न्यूट्रल वायर देखिए यहाँ से जा रहा है, ये न्यूट्रल वायर यहाँ से सबसे पहले ये एनर्जी मीटर में जाता है सप्लाई। बाहर से सप्लाई आते ही सबसे पहले वो एनर्जी मीटर में जाती है। Power corporation wants, wants to calculate your energy, it is, uh, utilization or it is misuse, but they want to charge you for every use and misuse. So they, uh, first they, uh, keep this, uh, supply in the energy meter so that, uh, everything is accounted. जहाँ भी आप यहाँ खर्च कर रहे हैं, उपयोग कर रहे हैं, दुरुपयोग कर रहे हैं, वो सबके लिए वो बिजली विभाग जो है, वो power कॉरपोरेशन विभाग जो है वो आपके ऊपर चार्ज करेगा। So this is meter board. यहाँ पे एनर्जी मीटर में सप्लाई जाएगी तो वो एनर्जी मीटर क्या करेगा, जो भी कंजम्पशन होगा घर में आपके वो रिकॉर्ड करेगा। यहाँ यूनिट दर्ज होगी, ये यूनिट दिखाएगा यूनिट, और इसी के आधार पे आपके ऊपर चार्ज किया जाएगा बिजली का बिल। यहाँ से एनर्जी मीटर से सप्लाई देखिए निकला, ये जा रही है फेज, फेज है सॉलिड लाइन से बनाते हैं, न्यूट्रल को देखिए डॉटेड लाइन से बनाते हैं, ये डॉटेड है, this is dotted line. ये गया, इसको बोलते हैं main switch, this is called main switch, M S. Main switch में जाता है ये, मेन स्विच में, मेन स्विच ये देखिए यहाँ भी फेज, फेज में लगा है फ्यूज, और न्यूट्रल में लगा है न्यूट्रल लिंक, ये न्यूट्रल लिंक बोलते हैं इसको। ये, ये मेन स्विच है, ये, ये मेन स्विच है। ये इसको जब तक ऑफ रखेंगे इधर सप्लाई आगे नहीं जाएगी, जब तक इसको ऑन नहीं करेंगे आगे सप्लाई नहीं जाएगी। मेन स्विच बहुत इंपॉर्टेंट होती है, जनरली ये दरवाजे के अगल-बगल या बरामदे में लगाई जाती है। इसके बहुत से रीजन्स हैं। मेन स्विच लगाने का पहला रीजन ये है मेंटेनेंस के पर्पज़ से।
मेंटेनेंस सपोज करना है घर में कहीं तो आप यहाँ सप्लाई ऑफ कर देंगे तो आप मेंटेनेंस कर पाएंगे अंदर। दूसरा, इन केस ऑफ फायर, घर में अगर आग लग जाती है तो आप बाहर रहेंगे तो बाहर से उसको ऑपरेट करना आसान है, तो मेन स्विच ऑपरेट करके पूरी सप्लाई को ऑफ कर सकते हैं, क्योंकि अगर फायर लग गया, घर में आग लग गई तो सप्लाई जारी रहेगी तो उस पर पानी डालने से व्यक्ति को इलेक्ट्रिक शॉक लग सकता है। तीसरा, प्रोटेक्शन के पर्पज़ से, suppose somebody is getting shock या कहीं पे सप्लाई कनेक्ट हो गई है, लाइव वायर गिर गया है या शॉर्ट सर्किट आ गया है या फॉल्ट हो गया है या कोई व्यक्ति कांटेक्ट में आ गया है, तो यहाँ से मेन स्विच को ऑपरेट करके पूरा व्यक्ति को या सिस्टम को प्रोटेक्ट किया जा सकता है। So this is very very important. Without main switch this supply is not going in this direction, it is stopped at this level, यहीं पे रोक दी जाती है मेन स्विच के माध्यम से। तो इसके बाद देखिए मेन स्विच को ऑफ कर देंगे तो सप्लाई नहीं जाएगी, अगर ऑन करेंगे तभी जाएगी। इसके बाद फिर क्या होता है, देखिए मेन स्विच से ये solid line, this is solid line, ये जाती है यहाँ पे। ये एक एल्युमिनियम की पत्ती होती है मोटी सी, इसमें होल बने रहते हैं कई सारे, इसको बोलते हैं डीबी, डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड। ये डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड है, ये this part, this part is distribution board. ये यहाँ डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड में देखिए क्या होता है, एक होती है सॉलिड लिंक होती है, सॉलिड स्ट्रिप होती है, जो फेज़ वायर यहाँ गया, ये सप्लाई आ गई फेज इस पे पूरे पे आ गया। दूसरा ये न्यूट्रल वायर देखिए जा रहा है मेन स्विच से, ये न्यूट्रल वायर जा रहा है यहाँ पे, तो दूसरी एक होती है स्ट्रिप होती है, एल्युमिनियम की पत्ती होती है मोटी सी, ये इसमें भी होल बने रहते हैं बहुत सारे। पर्पज़ ये है कि हम सप्लाई को यहाँ से डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं कई सर्किट में। तो ये न्यूट्रल यहाँ आ गया इस पे लिंक पे, इस एल्युमिनियम स्ट्रिप पे, इस एल्युमिनियम स्ट्रिप पे फेज आ गया। अब यहाँ से हम डिस्ट्रीब्यूट करना चाहते हैं, इसीलिए इसमें बहुत सारे होल लगे रहते हैं, बहुत सारे होल होते हैं यहाँ पे, जहाँ से आप कई सारे वायर्स निकाल सकते हैं, डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं यहाँ से। तो यहाँ से देखिए बहुत सारे सब सर्किट्स बना सकते हैं, टू सब डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड बना सकते हैं। इस जैसे डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड है मेन, इसके बाद और छोटे डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड बना के वहाँ भी और कई डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं, उसके बाद भी और डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं। तो यहाँ से क्या करते हैं, जैसे डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड है तो मेन डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड है तो सब डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड में भी जा सकता है। आप चाहें तो सीधे यहाँ से लोड में भी ले जा सकते हैं। जैसे यहाँ पे सब डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड वन में ले गए हैं, एक यहाँ से, दूसरा न्यूट्रल ले लेंगे यहाँ से, यहाँ से फ़ेज़ ले लिया, यहाँ से फ़ेज़ ले लिया, उसमें भी लगा दिया है फ्यूज। आजकल एमसीबी यूज़ करते हैं, we use MCB, fuse की जगह एमसीबी लगाते हैं जिससे कि प्रोटेक्शन हो सर्किट का। ये दूसरा सब डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड टू, एक ले लिया यहाँ से फेज ले लिया, this is phase, और दूसरा यहाँ से न्यूट्रल ले लिया, न्यूट्रल लिंक से यहाँ से न्यूट्रल वाली स्ट्रिप से ले लिया, यहाँ से न्यूट्रल स्ट्रिप से एक ले लिया, तो ये हो गया डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड टू। वहाँ जाएगा, वहाँ लोड कनेक्ट होंगे, एसी फ़ैन जो भी, ये अलग, ये अलग जगह जाएगा, ये अलग जगह जा रहा है। इसी तरह थ्री, एक फेज से ले लिया ये लाइन, ये फेज से, और एक यहाँ से न्यूट्रल से ले लिया, ये ये डिस्ट्रीब्यूशन में भेज दिया फिर, और एक फेज से यहाँ निकाला, ये गया आप यहाँ से एक न्यूट्रल से, ये ये एक भेज दिया। सो इस तरह से आप सब डिस्ट्रीब्यूशन भी कर सकते हैं, या चाहें तो यहाँ से भी आप सीधे लोड को ले जा सकते हैं। तो सभी देखिए उसमें फेज में न्यूट्रल फेज में देखिए फ्यूज लगे हैं, फ्यूज सभी में प्रोटेक्शन के लिए लगे होते हैं। जैसे यहाँ हमने लगाया है इधर के प्रोटेक्शन के लिए, यहाँ लगाएँगे आगे जो प्रोटेक्शन के लिए, आगे प्रोटेक्शन सर्किट को प्रोटेक्ट करेगा ये आगे। तो ये इस तरह से डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं power को डिफरेंट डिफरेंट एरियाज में, या डिफरेंट डिफरेंट रूम्स में, या डिफरेंट डिफरेंट बिल्डिंग कॉम्प्लेक्स में, डिफरेंट जो भी इंस्टॉलेशंस हैं वहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं। तो ये हो गया मेन डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड। तो देखिए मेन डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड से फिर ये गया सप्लाई, तो उसके बाद कहाँ जाता है, फिर वहाँ देखिए उसका फिर यूटिलाइजेशन जहाँ होता है वहाँ जाता है। जैसे कि यहाँ डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड फोर यहाँ से सपोज निकाला है, तो क्या करेंगे, फेज को यहाँ से निकाल के ये जोड़ दिया ऐसे, और न्यूट्रल को यहाँ से निकाल के यहाँ से जोड़ दिया, आ, ये एक सर्किट इधर तैयार हो गया। ये सपोज है light and fan loads, हल्के लोड्स होते हैं सपोज ये, दे रिक्वायर लेस power, इनको ऑपरेट करने के लिए ज़्यादा power की ज़रूरत नहीं होती है, so they called light and fan loads. Light and fan loads जैसे देखिए सिंपल हैं, आ, ये पंखा लगा है, सॉकेट है, ट्यूबराड है, चार्जर है, ये आपके बल्ब हैं, ये सब छोटे लोड जो होते हैं, they operate at less power, they need less current. So इनके लिए जो वायरिंग होती है थोड़ा सा रिलेटिवली पतले तार की होती है, this is thin wire, thin. ऐसा सर्किट में जो वायर यूज़ करते हैं थिन, पतले वायर यूज़ करते हैं, क्योंकि लोड्स हल्के हैं, वो लोड्स हल्के मतलब in the sense they require less power, they operate at less current, so current is less.
ये I one suppose, ये आई टू सपोज, ये I three. Come current है, इनका मैग्नीट्यूड बहुत कम होता है क्योंकि बल्ब है बहुत ज़्यादा power का नहीं होता है, चार्जर है बहुत ज़्यादा power की ज़रूरत नहीं पड़ती है, Fan है बहुत ज़्यादा power की ज़रूरत नहीं पड़ती है। सो ये वायर जो होता है फेज वाला, ये इसमें इस तरह के पतला होता है, थिन। इसी तरह से डिस्ट्रीब्यूशन बोर्ड फोर थ्री में जाएगा, वहाँ मान लीजिए एसी लगा है, वहाँ गीजर लगा है, वहाँ पे हैवी लोड्स लगे हैं या power loads लगे हैं, सपोज power loads लगे हैं, तो वहाँ पे जो वायर जाएगा थोड़ा सा मोटा जाएगा, thick. This wire is thick. Thick क्यों होगा? क्योंकि वहाँ पे हैवी लोड्स हैं, उनको ऑपरेट करने के लिए ज़्यादा power चाहिए और ज़्यादा एम्पियर चाहिए current. So they need more current, they draw more current from the supply. Supply से ज़्यादा current वो चाहते हैं। एसी है या आपका कूलर है या आपका इंडक्शन है, हीटर है, या कोई आपने मोटर लगाई है बड़े-बड़े, सो ये सब जो हैं ज़्यादा power पे वर्क करते हैं, they need more current, उनको ज़्यादा current चाहिए तो उस वायर से ज़्यादा current जाती है। इस वायर से ज़्यादा current जाएगी तो इस वायर को मोटा बनाना पड़ेगा और इसमें फ्यूज भी लगाना पड़ेगा ज़्यादा एम्पियर का। This fuse is of more ampere, यहाँ जो फ्यूज लगेगा कम एम्पियर का लगेगा। This fuse of less ampere, less ampere, ये वाला फ्यूज मोर एम्पियर, ज़्यादा एम्पियर का लगेगा जो power लोड में जाएगा। तो देखिए आगे, आगे की व्यवस्था क्या होती है। ये देखिए सप्लाई जा रहा है, यहाँ भी एमसीबी लगा हुआ है, या फ्यूज हो सकता है, यहाँ भी फ्यूज है, या यहाँ एमसीबी हो सकता है फ्यूज की जगह, फ्यूज भी हो सकते हैं, एमसीबी भी हो सकते हैं। तो यहाँ से देखिए क्या आगे का जो कनेक्शन होता है क्या होता है। यहाँ देखिए फ्यूज लगा रहता है, उसी के लाइन में ये फेज है, ये phase, this is phase wire, ये लाइन बोलते हैं इसको, ये जा रहा है फेज वायर, ये न्यूट्रल वायर जा रहा है, देखिए ये this is neutral wire. Neutral wire को देखिए सीधा ले जाके जोड़ देते हैं डायरेक्ट विदाउट स्विच। सभी जगह न्यूट्रल वायर को बिना स्विच के ही लगा देते हैं, सीधे पहुंचा देते हैं। ये जो फेज वायर है इसमें इंडिपेंडेंट स्विच लगाई गई हैं सभी में। देखिए ये स्विच है, ये बल्ब तभी ऑन होगा जब इस स्विच को हम क्लोज करेंगे। अभी देखिए स्विच ऑफ है, ये स्विच ऑफ है, जब इसको आप प्रेस करेंगे ये कनेक्ट हो जाएगा। सो इसको कितना voltage मिलेगा, फुल voltage we, parallel में कनेक्ट है, ये ऑपरेट करने लगेगा। ये सॉकेट है, इसमें आपने मोबाइल या बैटरी या कुछ चार्जिंग के लिए लगाया, जैसे ही आप इसको ऑन करेंगे इधर से current जाएगी आई टू, ये इसमें जाने लगेगी, सप्लाई जारी हो जाएगी, इसमें I one voltage मिलेगा, इसको भी we same क्योंकि पैरेलल में है। तीसरा सर्किट ये देखिए, जैसे ही आप इस स्विच को क्लोज करेंगे इधर से करंट जाने लगेगी, इधर से ये बीच में लगा हुआ है, ये रेगुलेटर Fan का है, रेगुलेटर सीरीज में लगाते हैं फेज के, फेज के सीरीज में लगाते हैं रेगुलेटर को। तो ये देखिए करंट का पाथ क्या है, इधर से स्विच से होते हुए, रेगुलेटर से होते हुए, ये Fan में होते हुए, ये इधर से रेगुलेटर सीरीज में लगाते हैं फेज के। क्यों लगाते हैं, यहाँ कुछ voltage हम ड्रॉप करवा लेते हैं तो voltage यहाँ कम हो जाता है, Fan की स्पीड कम ज़्यादा हो जाती है। तो voltage यहाँ ड्रॉप करा के हम स्पीड को कम ज़्यादा कर लेते हैं Fan की speed. This is called voltage regulator. So देखिए सभी उपकरण पैरेलल में लगे हैं, ये सभी को voltage सेम मिलेगा। सो दे ऑपरेट इंडिपेंडेंटली, सभी के लिए स्विच अलग-अलग हैं, सभी अलग-अलग, आ, समय पे ऑन ऑफ कर सकते हैं। तो इस तरह से व्यवस्था की जाती है, पैरेलल कनेक्शन किया जाता है। आ, यहाँ सभी में फ्यूज रहता है या एमसीबी लगा रहता है, प्रोटेक्शन के पॉइंट ऑफ व्यू से भी, मेंटेनेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से भी। अब इनका power कैलकुलेट करना हो तो इस सर्किट में power कितनी है, ये बल्ब का जोड़ लीजिए, चार्जर पे जोड़ लीजिए, Fan का जोड़ लीजिए, या इस पे मान लीजिए यहाँ पे आप लगाए हैं ट्यूब राड लगा दीजिए, उसका भी जोड़ लीजिए, सब जोड़ लीजिए। तो इस तरह से power जोड़ लेंगे। अगर आपको मान लीजिए फ्यूज़ या इस एमसीबी का एम्पियर पता करना है, एम्पियर, तो ये एम्पियर सबका अलग-अलग कैलकुलेट कर लीजिए। बल्ब का I one, socket का आई टू, इसका I three, इसका आई फोर, सब जोड़ डालिए। I one plus I two plus I three plus I four, इस तरह से अगर जोड़ के फिर एम्पियर निकाल सकते हैं कि कितना एम्पियर टोटल ड्रा करेगा ये यहाँ से। ये टोटल एम्पियर यहाँ से जो ड्रा करेगा वो इस उतने एम्पियर का आप या उससे थोड़ा सा ज़्यादा एम्पियर का यहाँ पे एमसीबी या फ्यूज लगाएंगे। उससे ज़्यादा एम्पियर जाएगी अगर इस सर्किट में तो ये उसको मानेगा कि ओवरलोडिंग है या एबनॉर्मल है या फॉल्ट है या शॉर्ट सर्किट है, ये एमसीबी ऑपरेट करेगा या फ्यूज ऑपरेट करेगा। अगर फ्यूज है तो for example here there is fuse, so it operates, ये ऑपरेट करेगा फ्यूज और इस सर्किट को प्रोटेक्ट कर देगा। तो एम्पियर इस तरह से कैलकुलेट हो जाती है फ्यूज की या एमसीबी की। और इतने सभी लोड जितने लगे होंगे इसमें, power loads में जो लगे होंगे उनका जोड़ डालिए, फिर इधर जो लगे होंगे उनका जोड़ डालिए, इधर जो लगे होंगे उनका जोड़ ले लीजिए, तो इसका फ्यूज़ का इसका एम्पियर निकाल सकते हैं कितना एम्पियर का यहाँ लगाना पड़ेगा। तो ये फ्यूज़, हर सर्किट का फ्यूज़ का जो एम्पियर होता है वो इस आधार पर डिसाइड होता है कि उसमें कितना एम्पियर उसको अलाउ करना है अपने सर्किट में और कितने लोड्स लगे हैं उस सर्किट में, उसके अकॉर्डिंग वो करंट का कैलकुलेशन होता है। अब अगर एनर्जी का कैलकुलेशन करना है, if you want to calculate energy, how much energy is being consumed here, तो इसको सबका टाइमिंग, टाइम काउंट करते रहिए। जितने समय तक ये ऑपरेट करेगा, मान लीजिए ये बल्ब है सपोज़, तो ये जितने समय तक ऑपरेट करेगा वो उसमें power से गुणा कर देंगे तो इसकी एनर्जी निकल जाएगी। मान लीजिए इस पे लिखा हुआ है 200 वाट और ये ऑपरेट करता है 5 घंटे, तो इसमें 5 से गुणा कर दीजिए तो ये हो जाएगा एक हज़ार वाट, ये एक हज़ार वाट सेकंड हो जाएगा, watt not watt second, watt hour हो जाएगा, watt hour, watt hour, this is watt, this is hour. तो इसको 1000 से भाग दे देंगे तो ये हो जाएगा एक हज़ार, एक किलो वाट, एक किलो वाट आवर या एक यूनिट, वन यूनिट। इस तरह से कैलकुलेट कर सकते हैं कि ये, ये बल्ब 200 वाट का है तो 5 घंटे अगर ऑन करेंगे तो एक यूनिट खर्च हो जाएगा। इसी तरह पंखा मान लीजिए ये फ़ैन है, फ़ैन 100 वाट का है, 100 वाट का फ़ैन है तो 100 वाट का फ़ैन है, अगर 10 घंटे चलाया तो कैसे निकालेंगे इसकी एनर्जी, 100 गुणे दस, सौ एक हज़ार, एक हज़ार वाट आवर, तो उसमें 1000 से भाग दे देंगे तो हो जाएगा एक किलो वाट आवर यानी एक यूनिट। तो जो भी उपकरण है जितने घंटे ऑन रहेंगे उसमें हम मल्टीप्लाई करके टाइम से ये फार्मूला लगाएंगे। power और समय का जो गुणनफल होता है वो होता है energy. So energy is the multiplication of power and time. Power और समय का गुणा कर देंगे तो मिल जाएगा एनर्जी, ऊर्जा। सभी का सबको जोड़ डालेंगे तो टोटल एनर्जी मिल जाएगी। टोटल एनर्जी कितना हो जाएगी, जो भी हो जाएंगे अलग अलग उपकरण की E one plus E two plus E three plus E four सब जोड़ डालेंगे डॉट डॉट, वो जो भी एनर्जी होगा आप इंडिविजुअल चाहेंगे तो इस तरह से कैलकुलेट कर सकते हैं, अदरवाइज यहाँ जो एनर्जी मीटर लगा हुआ है ये सभी को काउंट करता रहेगा, कंसीडर करता रहेगा, ये सब सबका जो यूनिट है वो नापता रहेगा। सो यहाँ पे लगा रहता है मीटर, मीटर में ये इंडिकेटर लगा रहता है या मेजर, मेजरिंग सिस्टम लगा रहता है, वो यूनिट शो करेगा या मेजर करके यहाँ पे दर्ज कर लेगा। So electricity bills are calculated on the basis of unit. Unit के आधार पे बिल का कैलकुलेशन होगा। इसी वजह से एनर्जी मीटर पहले लगाया जाता है। power विभाग जो है, बिजली विभाग या power कॉरपोरेशन जो होता है, पहले एनर्जी मीटर क्यों लगाता है, क्योंकि यहाँ अंदर power का यूज हो या मिसयूज हो वो सबको चार्ज करेगा। तो यूनिट के आधार पे आ, वो कैलकुलेट करता है बिल। फॉर एग्जांपल आपने महीने भर में 200 यूनिट खर्च किया वो रिकॉर्ड कर लेगा ये एनर्जी मीटर। और एक यूनिट का अगर प्राइस है छः रुपया suppose rupees six per unit, तो आपको two hundred into six equal to twelve hundred plus fix charge. Fix charge कुछ होगा दो सौ तीन सौ, मान लीजिए तीन सौ फिक्स चार्ज है तो आपको कितना बिल देना पड़ेगा महीने का, ट्वेल्व हंड्रेड आपका यूनिट खर्च हुआ प्लस तीन सौ फिक्स चार्ज है तो पंद्रह सौ रुपये आपको बिजली का बिल मिल, पे करना पड़ेगा, रुपीज़ फिफ्टीन हंड्रेड ये आपका बिल हो जाएगा on the basis of units you have consumed in that particular month. तो ये होता है connection of light, fan and power loads. Light and small loads are connected in one circuit and they use thin wire, पतले तार, कम कम एम्पियर का फ्यूज, और जो मोटे आ, तार वाले उपकरण उपकरण लगाएंगे कहाँ, जहाँ हैवी power loads या बड़े power loads रहते हैं, जो ज़्यादा power खर्च करते हैं उनकी शॉर्ट सर्किट या ओवरलोडिंग कैपेसिटी भी ज़्यादा होती है, इसीलिए उनको अलग रखा जाता है। इनकी ओवरलोडिंग कैपेसिटी भी कम रहती है। Overloading capacity, they can not handle too much current for longer time. थोड़ा सा भी current बढ़ती है तो इनके ऊपर बहुत ज़्यादा बुरा प्रभाव पड़ता है। They can not handle overloading, बहुत ज़्यादा हैंडल नहीं कर सकते, इसलिए इनको power loads से अलग सर्किट बनाई जाती है इनकी। ये अलग होते हैं, power loads जो होते हैं अलग होते हैं, उनकी ओवर हैंडल ओवरलोडिंग कैपेसिटी थोड़ा सा ज़्यादा होती है, जो थोड़ा बहुत ओवरलोडिंग को हैंडल कर सकते हैं, इसीलिए वो जो बड़े उपकरण होते हैं वो अलग रहते हैं सर्किट में, छोटे उपकरणों की सर्किट अलग की जाती है generally. So this is called connection of light, fan and power loads in domestic circuits. And thank you for watching this video. Thank you so much.